दोस्तों स्वागत है आप सबका India number one fantasy cricket Guru YouTube channel पर। गाइस आज बिग बैश लीग का क्वालिफायर मैच सिडनी सिक्सर और पर्थ के बीच में दोपहर एक बज के पैंतालीस मिनट पर खेला जाएगा। इस सीजन की दो सबसे मजबूत टीमें आज आमने सामने होंगी। तो कैसा मैच होगा, कहां पर होगा, पिच कैसी होगी, कितना स्कोर बनेगा और सबसे इंपॉर्टेंट दोनों ही टीमों का बॉलिंग अटैक बहुत तगड़ा है, तो कौन सी टीम के बॉलर्स आज इस मैच में विकेट निकालेंगे और कौन से बल्लेबाज रन बनाएंगे, ये सारी चीजें मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो अगर आपने इस मैच में विन करना है, अगर आपने इस मैच में प्रॉफिट कमाना है, तो भाई पूरा वीडियो देख लेना। आपको एक एक प्लेयर के बारे में मैं आपको डेटा और स्टेट्स के साथ समझा दूंगा कि कौन सा प्लेयर आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है और उसको टीम में रखना या नहीं रखना है। उसके बाद फिर जो आपकी टीम बनेगी आप इजीली किसी को भी हरा सकते हो। और मेरे हिसाब से भी लोग जीतने के लिए आए तो पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। और गाइस अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई ये जरूरी है, क्योंकि रोजाना मैं वीडियोस डालता हूं और अगर आपको रोजाना वीडियो देख करके एक अच्छी टीम बनानी है, रोजाना आपको विन करना है, तो भाई पीछे क्यों? लगभग पौने अट्ठारह लाख लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है जो वीडियो देखकर रोजाना अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, जल्दी दबा दो। कोई टाइम आपका खर्चा नहीं हो रहा सब्सक्राइब करने में, कोई पैसा खर्चा नहीं हो रहा, लेकिन बेनिफिट बहुत सारा है। पौने अठारह लोग फायदा उठा रहे हैं, तो आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे थोड़ा सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब गाइस बात कर लेते हैं मैच के बारे में। सिक्सर और पर्थ का मैच है। जैसा कि मैं आपको बोल रहा हूं कि वीडियो में एक एक चीज में दोनों टीम्स के प्लेयर के बारे में बता दूंगा कि किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है। बट फाइनल टीम जो मेरी होगी, जिसके साथ मैं लाखों रुपए इन्वेस्ट कर रहा हूं, वो फाइनल टीम अगर आपको चाहिए तो भाई उसके लिए ना आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। Fantasy cricket Guru Telegram channel है, आठ लाख पचास हजार से ज्यादा लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। यहां पर मैं टॉस के बाद हर मैच की टीम फ्री में डालता हूं। तो अगर आपको मेरी टीम चाहिए फ्री में, बिना कोई पैसा दिए हुए, तो वो आपको मिलेगी टेलीग्राम पर टॉस के बाद। Fantasy cricket Guru Telegram channel है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में दोनों जगह लिंक दे रखा है। अभी के अभी जाओ, लिंक पे क्लिक करो और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। इंडिया का सबसे बड़ा फैंटेसी टेलीग्राम चैनल है, तो आप भी जुड़ जाइए और आप भी रोजाना फायदा उठाइए। उम्मीद करता हूँ ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं करा है तो जल्दी जाओ यार, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दोनों जगह लिंक है, या फिर आप टेलीग्राम पे Fantasy Cricket Guru सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो। ब्लू टिक वेरीफाइड चैनल है, आप देख लीजिएगा। अब गाइस बात करें आज के मैच के बारे में, तो जहां मैच की बात आती है वहां पर ऑफर्स की बात भी आती है, और जहां ऑफर्स की बात आती है वहां पर Vision11 दौड़ के आ जाता है कि भाई मैं बांट रहा हूं ऑफर्स, आपको क्या चाहिए, हर चीज Vision11 आपको दे रहा है। आज इस मैच में फिर से ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का फ्री गिव अवे Vision11 पर आप ज्वाइन कर सकते हो। मतलब आपके पास पैसे नहीं है उससे फर्क नहीं पड़ता, बस आपके फोन में Vision11 होना चाहिए, आप पैसे कमाओगे।
तो जिसने अभी तक Vision11 डाउनलोड नहीं किया है भाई, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं रोजाना डाल रहा हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में जाओ और Vision11 को डाउनलोड करो और फिर फ्री में खेलना स्टार्ट कर दो। मैं Telegram पर भी रोजाना Vision11 का लिंक दे रहा हूं। अब Vision11 डाउनलोड करने के बेनिफिट कितने सारे हैं देखो, आपको फ्री गिव मिल रहा है, पहले डिपॉजिट पे 100% एक्स्ट्रा बोनस मिल रहा है। मतलब अगर आप हजार रुपए डिपॉजिट कर रहे हो तो आपको 2000 मिल रहा है। और मिनिमम एंट्री फीस में लोग खिला रहे हैं, मिनिमम एंट्री फीस और मिनिमम कंपटीशन यहाँ पर है। मगर अगर आप एक एवरेज टीम बनाते हो तब भी आप यहाँ पर ढेर सारा प्रॉफिट कमा लेते हो। तो इतने सारे बेनिफिट है, पूरा इंडिया Vision11 पे खेल रहा है। अगर आपने अभी तक Vision11 को डाउनलोड नहीं किया है तो भाई जाओ डिस्क्रिप्शन में या फिर Telegram पे मैं आपको लिंक दे रहा हूँ, आप जा करके डाउनलोड करो और डिपॉजिट कर खेलना स्टार्ट कर दो। यहाँ पर आपको इस मैच में आज 15 लाख रुपए की मेगा लीग भी है, मतलब आप 15 लाख रुपए आज जीत सकते हो अगर आपके फोन में Vision11 है। अब गाइस बात करें मैच के बारे में तो सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में मैच खेला जाएगा, जो कि सिडनी सिक्सर का होम ग्राउंड है। अब वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर होगा, बारिश कोई चांस नहीं होंगे। और अगर पिच की बात करें तो ये पिच यूजुअली बैटिंग फ्रेंडली होती है, ठीक है। और जो यहाँ पर बॉलर्स को हेल्प मिलती है उसमें भाई ऑस्ट्रेलिया है, पेसर्स को अच्छे खासे विकेट यहाँ पे मिल जाते हैं। पिछले चार मैच में आपको दिखा दूंगा किस तरीके से पेसर्स का यहाँ पर बोलबाला रहा है। बाकी एक चीज़ यहाँ पर थोड़ा सा आपको एक अजीब ही दिखेगी, इंटरनेशनल मैच जो यहाँ पर खेले गए हैं उसमें 134 का एवरेज स्कोर है, मतलब सात मैचों में पांच बार 150 के नीचे स्कोर रहा है। बट टी ट्वेंटी लीग जो बिग बैश लीग के मैचेस है उसमें थोड़ा सा चीज़ें चेंज हो जाती हैं। जहां 134 का एवरेज स्कोर था, यहाँ पर टी ट्वेंटी लीग्स के मैचेस में एक सौ सड़सठ का है। तो थोड़ा सा रिलीफ मिलता है कि हाँ भाई बैटिंग यहाँ पर अच्छी होती है टी ट्वेंटी लीग्स में। अब पिछले चार मैच भी आप देख लीजिए, लास्ट जो मैच खेला गया था उसमें 212 बनाए थे इसी पर्थ की टीम ने। माफ कीजिएगा, ये जो ग्राउंड है ना ये पर्थ का होम ग्राउंड है, ठीक है। तो इसमें पर्थ की टीम ने 212 बनाए थे और जिसको 10 रन से जीत लिया था। इसमें थोड़ा सा जो बॉलर्स रहे हैं उसमें स्पिनर्स का बोलबाला रहा है, चार विकेट पेसर्स को मिले हैं और छह विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। बाकी इस मैच के अलावा किसी भी मैच में ज़्यादा विकेट स्पिनर्स को मिले नहीं है। उसके पहले मैच था ये थोड़ा लो स्कोरिंग मैच था, होबार्ट की टीम ने एक सौ छियालीस बनाए, पर्थ की टीम ने सत्रह ओवर में मैच जीत लिया। इस मैच में पेसर्स को मिले आठ विकेट और स्पिनर्स को दो मिले हैं। उसके पहले मैच था ब्रिस्बेन की टीम ने एक सौ इकहत्तर बनाया, पर्थ की टीम ने इस मैच को भी चेज करते हुए विन कर लिया। इस मैच में पेसर्स को मिले नौ विकेट और स्पिनर्स को सिर्फ एक विकेट मिला। और इसके पहले फिर से पर्थ की टीम ने एक सौ बयालीस बनाए और ये वाला मैच पर्थ की टीम हार गई थी। इस मैच में आप देखोगे तो आठ विकेट पेसर्स को मिले हैं और तीन विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। तो ये तीन मैचेस जो है पेसर्स के लिए डोमिनेंट है। ये मैच में स्पिनर्स ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर पेसर्स को अच्छी खासी विकेट्स मिल रही हैं। लास्ट मैच अगर आप देखो तो आप जो इंपॉर्टेंट स्पिनर से पिक कर सकते हैं, बट दोनों टीम में आज कोई स्पिनर है नहीं उतना, हेडजेक भी एक हो सकते हैं अगर खेलते हैं तो। बाकी पेसर्स अच्छे खासे हैं, आपको आगे मैं दिखा भी दूंगा। तो हम मान के चलते हैं कि 160 का जो एवरेज स्कोर है उतना यहाँ पर बनना चाहिए।
उससे ज़्यादा शायद मुश्किल है क्योंकि दोनों टीम्स की बॉलिंग बहुत तगड़ी है। अब आगे हम देख लेते हैं पिछले चार मैचों में जो विकेट गिरे उसमें उनतीस विकेट पेसर्स को मिले हैं और बारह विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। इसमें भी पहली इनिंग में ज़्यादा विकेट मिल रहे हैं, ये चीज़ आप नोटिस करिएगा, ठीक है। अब अगर हम बात करें हेड टू हेड, तो भाई लास्ट के पांच में से चार मैच पर्थ की टीम ने जीते और आखिरी मैच जो खेला गया था वो आपकी सिडनी की टीम ने जीता था। और उसमें भी आप देखोगे तो सिडनी की टीम ने बहुत बड़ा स्कोर नहीं बनाया था, बट फिर भी उसको डिफेंड किया था। इसीलिए बोल रहा हूं कि दोनों टीम्स की जो बॉलिंग है वो बहुत तगड़ी है, तो बैट्समैन के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हालांकि बैट्समैन दोनों के पास अच्छे खासे हैं, एक तरफ आपके फिलिप है, स्मिथ हैं, कुर्टिस हैं, हेनरिकेज हैं, दूसरी तरफ आपके स्क्रेजी हैं, हार्डी हैं और इसके अलावा बैंक्रॉफ्ट है। बट बॉलर्स आप देखिए, एबॉट, हेडन केयर और उसके अलावा ड्वेर्शिस और बैंड्रॉफ, एंड्रू टाई, उसके अलावा आपको <coughs> मॉरिस, मतलब अच्छी खासी बॉलिंग लाइनअप है दोनों टीम्स की। इस सीजन सबसे तगड़ी बॉलिंग लाइनअप इन्हीं दोनों टीम की रही है। तो अगर हम बात करें पिछले चार मैचेस की कि किस किस प्लेयर ने परफॉर्म किया है, तो आप देखोगे पर्थ की तरफ से बैंड्रॉफ और आपके टाई, बॉलिंग में जबरदस्त इनका परफॉर्मेंस रहा है। टाई बैंड्रॉफ, टाई बैंड्रॉफ, ठीक है, तो बैंड्रॉफ और टाई का काफी अच्छा रहा है। और अगर हम बैटिंग की बात करें तो बैटिंग में आपको यहां पर उतना अच्छा खासा किसी का परफॉर्मेंस दिखेगा नहीं। टर्नर का ऑलराउंडर परफॉर्मेंस फिर भी रहा है, चौवन रन एक विकेट, और उसके अलावा आपको तेईस रन यहाँ बना के दिए। बाकी तो कुछ खास परफॉर्मेंस आया नहीं है पिछले चार मैचों में बैटिंग में। हाँ, एक फिलिप का यहाँ पर इंग्लिश का एक सौ एक एटी नाइन का जरूर आया है। बाकी बात करें सिडनी की सर, तो जहां बैंड्रॉफ और टाई आपको पर्थ की तरफ दिख रहे हैं, वहीं एबॉट और केर, इनका जो जोड़ी है भाई वो गजब परफॉर्मेंस कर रही है सिडनी के लिए पर्थ के अगेंस्ट। यहां पर भी आप देखोगे एबॉट है ना, केर, इनके साथ में बर्ड और आपके क्रिश्चियन भी जुड़ जाते हैं। हालांकि क्रिश्चियन को बहुत कम मौका मिलता है बॉलिंग का, ठीक है। केर, ठीक है, और उसके अलावा आपको यहाँ पर ड्वेर्शिश बैटिंग करते हुए दिख रहे हैं। केर रेगुलर कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं चारों मैचों में। तो ये चीज़ आप नोटिस करिएगा कौन कौन से प्लेयर आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है जब दोनों टीमें हेड टू हेड खेलती है, ताकि आपको सही प्लेयर चूज करने में इजीली आसानी हो जाए। अब गाइस आगे हम बात करें आपसे कि भाई मैच कौन टीम जीतेगा। देखो वैसे तो दोनों टीमें टॉप करके आई है पॉइंट्स टेबल में, बट पर्थ की टीम ने थोड़ा सा ज़्यादा डोमिनेट किया है और पर्थ का जो कॉम्बिनेशन है ना बहुत तगड़ा है। आपको बॉलिंग में टाई मिल जाएंगे और आपको बैंड्रॉफ मिल जाएंगे और इसके अलावा आपको जो अभी मॉरिस वगैरह काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। और बैटिंग में अगर आप देखो तो इनके पास स्टार्टिंग से बैंड बैंक्रॉफ्ट है, स्क्रेसी है और आपके पास फिर टर्नर है, हार्डी है, ठीक है। तो काफ़ी तगड़ी ये टीम है, हालांकि इसके पास भी कमी नहीं है, बट मेरे हिसाब से पर्थ की टीम को इस मैच को जीतना चाहिए। तो पाँच छः का जो भी कॉम्बिनेशन मैं रखूंगा, थोड़ा सा पर्थ को फेवर करके टीम बनाऊंगा। अब गाइस आगे बात करें स्क्वाड की, <coughs> <coughs> तो स्क्वाड में मेरे हिसाब से कोई चेंज है नहीं पर्थ सिक्सर के। तो सिक्सर की हम प्लेइंग इलेवन यहाँ पर देख लेते हैं। सिक्सर की जो प्लेइंग इलेवन है, आपको इसमें जॉश फिलिप और स्टीव स्मिथ ओपनिंग करते हुए देखेंगे। स्मिथ अलग ही अंदाज में आजकल बैटिंग कर रहे हैं, बंदा फ्लॉप भी नहीं हो रहा और धुआंधार मारे जा रहा है। उसके बाद कुर्टिस पैटरसन है, मोइस हेनरिकेस है, जॉर्डन सिल्क है, डेल क्रिश्चियन है, हेडन केर है, बेन ड्वेर्शिस है, सीन एबॉट है, जैक्सन बर्ड है और इजहारुल हक है। ये इनकी प्लेइंग इलेवन होगी। इसमें आप देखोगे प्रॉपर इनके पास चार पेसर्स हैं, Hayden Kerr, Ben Dwarshuis, Sean Abbott और जैक्सन बर्ड। और अगर आप देखो तो चारों तगड़े पेसर्स हैं, विकेट टेकिंग पेसर्स हैं। इसमें इजहारुल हक इनके पास एक लेग स्पिनर है और डेल क्रिश्चियन ये इनको असिस्ट करेंगे अगर जरूरत पड़ेगी तो पेस में, ठीक है। अब गाइस इस टीम में आप देखिए इनके पास एक एक ही लेफ्ट हैंडर है, एक ही, एक कैर है जो दूसरे लेफ्ट हैंडर है, बट ये बहुत डाउन आते हैं, ठीक है। तो ये होगी बात। अब इस टीम में, मेरी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे, तो भाई देखो जॉश फिलिप अच्छे प्लेयर है, बट विकेट कीपिंग में आपके पास उधर से जॉश इंग्लिस काफी तगड़ा ऑप्शन है, तो मैं एक ही विकेट कीपर लूंगा जॉश इंग्लिस को। मैं यहाँ पर बैटिंग में लूंगा स्टीवन स्मिथ को और मोइस हेनरिकेज को। उसके बाद फिर मैं जाऊंगा आपके बॉलिंग में हेडन केर के साथ और सीन एबॉट के साथ। ये मेरे चार प्लेयर कंफर्म है इस टीम की तरफ से। पांचवा प्लेयर अगर बहुत ज्यादा बैटिंग विकेट होती है तो आप एक एक्स्ट्रा बैट्समैन पिक कर सकते हैं, इसमें आपके जॉश फिलिप हो सकते हैं या फिर कर्टिस पैटरसन हो सकते हैं, ठीक है। बट फिलहाल मैं बेन ड्वेर्शिस को पांचवा प्लेयर के तौर पे ले रहा हूँ, मतलब कि बॉलिंग को थोड़ा मैं मजबूत कर रहा हूँ। आप चाहो तो जैक्सन बर्ड भी अच्छा ऑप्शन है। तो ये बात हो गई सिक्सर की। अब गाइस क्यों मैं किस प्लेयर को ले रहा हूँ ये मैं आपको आगे प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस में दिखा देता हूँ, ताकि आपको समझ में आ जाए कि हाँ भाई बेन ड्वेर्शिस एक अच्छा ऑप्शन है, हालांकि आपके पास जॉश इंग्लिश भी है, जॉश फिलिप भी है। तो स्टीवन स्मिथ लास्ट के चार मैच देखिए, छियासठ not out, एक सौ पच्चीस और एक सौ ग्यारह, छत्तीस, क्या रन बना रहा है यार, चार ही मैच खेले इस सीजन में और उधेड़ के रख दिया है। इस टीम के अगेंस्ट भी काफी गजब, छत्तीस पैंसठ इक्कीस not out इक्यावन, एक ही मैच में फ्लॉप हुआ है बंदा, ठीक है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की आज की डेट में स्टीवन स्मिथ बहुत तगड़ी चॉइस होगा। उसके बाद जॉश फिलिप है, जॉश फिलिप देखो यहाँ पे चौवन बनाए, उसके बाद लगातार चार मैचों में फ्लॉप रहा, पांच मैचों में फ्लॉप रहा, फिर यहाँ पे आके पचपन बना दिए, फिर फ्लॉप। तो अभी अगर आप देखोगे आठ दस इनिंग इसकी लास्ट की, तो दो तीन मैचों में परफॉर्म किया, बाकी सब में फ्लॉप है। हालांकि विकेट कीपर है, विकेट के पीछे आपको एक दो कैच दे के चला गया तो बीस पॉइंट आपको लगभग वहां पे दे सकता है। हेड टू हेड में भी लास्ट मैच में चौवन बनाए थे, उसके बाद फिर एक आधे मैच में फ्लॉप होते हैं, फिर बत्तीस तैंतीस बना देते हैं, और ग्राउंड पे ये बंदा फ्लॉप है अभी तक। तो थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हूँ कि जॉश फिलिप को लूँ या एक एक्स्ट्रा बॉलर लूँ, जो भी कंफ्यूजन है यार वो टेलीग्राम पर दूर हो जाएगी, इसलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना फाइनल टीम के लिए। कर्टिस पैटरसन, इनका थोड़ा सा एवरेज परफॉर्मेंस है, बहुत बड़ा स्कोर नहीं कर रहे और बहुत कम पे भी आउट नहीं हो रहे, एक आधे मैच में जरूर आउट हुए। हेड टू हेड में आप देखिए थोड़ा सा बिलो एवरेज परफॉर्मेंस है, तेईस रन हाई स्कोर रहा है पिछले छह मैचों में, ग्राउंड पे पचपन रन ठीक है, बाकी तीन मैचों में फ्लॉप ही रहे। हेनरी कैस का थोड़ा सा अच्छा है, तेईस रन नॉट आउट, पैंतालीस रन, उसके बाद दो मैचों फ्लॉप, फिर तेईस तिरपन रन, फिर आपके तेईस रन, मतलब नॉट आउट जा रहे हैं। अगर ओवर ज़्यादा मिल गई खेलने के लिए तो अच्छी तगड़ी इनिंग खेल सकते हैं। हेड टू हेड में थोड़ा सा पिछले चार पांच मैचों में लगातार फ्लॉप है, ग्राउंड पे ठीक ठाक खेला हुआ है, तो हेनरी केस एक एक्सपीरियंस्ड कैप्टन है अपनी टीम के, तो अच्छे ऑप्शन होंगे आपके पास। जॉर्डन सिल्क है, जॉर्डन सिल्क थोड़ा सा डाउन आते हैं बट हार्ड हिटर बैट्समैन है, अच्छी खासी धुनाई कर देते हैं। अब आगे हम बात करें आपसे डेल क्रिश्चियन, इनको पूरा मौका नहीं मिलता है, ना तो बैटिंग में ना तो बॉलिंग में, अदरवाइज अच्छे ऑप्शन है। हेड टू हेड में काफ़ी ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया हुआ है और इस ग्राउंड पर पिछले चार मैचों में नौ विकेट लिए हुए हैं। इस ग्राउंड पर पिछले चार मैचों में नौ विकेट, ये डेल क्रिश्चियन का परफॉर्मेंस है। बट अब चूंकि इनको पूरा चांस नहीं मिलता है तो रिस्क हो जाता है इनको टीम में लेना। हेडन कह रहे हैं लास्ट के मैच में दो विकेट लिए, उसके पहले दो मैचों में जीरो, उसके पहले फिर आप देखोगे दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, सत्ताईस रन, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, बयालीस रन, एक विकेट। हेड टू हेड में काफी तगड़ा परफॉर्मेंस है, रन भी बना रहे हैं, विकेट भी निकाल रहे हैं। ग्राउंड पे लास्ट में जो बयालीस रन एक विकेट, तो काफी अच्छा है। बैंड वेरसिस लास्ट मैच में तीस रन, उसके पहले दो विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, चार विकेट, मतलब रेगुलर कंसिस्टेंटली विकेट निकाल रहा है, इसलिए मैं बैंड वेरसिस को थोड़ा सा प्रिपेयर कर रहा हूँ। हालांकि हेड टू हेड में पिछले पांच मैचों में सिर्फ दो विकेट मिले हैं, एक मैच में रन जरूर बनाए थे, तो यहाँ पे इस चीज़ को देखते हुए आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। बाकी रिसेंट काफ़ी अच्छा है, इसमें से टीम में रख रहा हूँ। आपके पास सीन अबाउट है, सीन अबाउट तो भाई किसी मैच में फ्लॉप ही नहीं हो रहा, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, तीन से कम ही नहीं ले रहा, तो वाइस कैप्टन कैप्टन की अच्छी चॉइस ये भी होंगे। हेड टू हेड में दो मैचों में फ्लॉप है, बाकी उसके अलावा लगातार विकेट निकाले हैं। जैक्सन बर्ड हर मैच में विकेट मिल रहा है लगभग, हेड टू हेड भी काफ़ी अच्छा है, ग्राउंड पे भी इन्होंने विकेट निकाले हैं, तीन विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तो जैक्सन बर्ड और उसके बाद इजहार हक, इनको थोड़े से कम विकेट मिले हैं। और स्पिनर है, लेग स्पिनर है, हालांकि सामने राइट हैंड बैट्समैन है तो लेग स्पिनर आपके लिए काम आ सकते हैं, आप पिक कर सकते हो। अगर स्पिन को हेल्प मिलेगी तो इजहार हक विकेट निकालेंगे। हो जाए Josh can, Steve O'Keefe, Steve O'Keefe अगर खेलते हैं, लेफ्ट आर्म ऑफ ब्रेक है, खेल सकते हैं, जरूरत इनकी पड़ेगी क्योंकि सामने सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं, तो अगर ये खेलते हैं तो आप इनको पिक कर सकते हो। बट पिच को देख करके कि भाई पिच पे टर्न है या नहीं है। देखो लास्ट के मैच इस सीजन चार विकेट आखिरी मैच में लिए थे, उसके पहले दो विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, काफी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। तो स्टीव ओकीफ अगर खेलते हैं तो आप पिक कर सकते हो। अब गाइस आगे हम बात करें हेड टू हेड परफॉर्मेंस की, सिक्सर के प्लेयर का हेड टू हेड पर्थ के अगेंस्ट क्या परफॉर्मेंस है। फिलिप पैंतीस का एवरेज बहुत अच्छा है, ठीक है, इसमें तैतालीस का एवरेज काफी गजब है। कोर्टिस ग्यारह का एवरेज बहुत खराब है। आपके मोइसिस इक्कीस का एवरेज बहुत अच्छा नहीं है, तो आप देख लेना मोइसिस की जगह पर आप फिलिप के साथ भी स्विच कर सकते हो। उसके बाद जॉर्डन सिल्क के छब्बीस का एवरेज है, और फिर आते हैं आपके कोर्टिस के डेल क्रिश्चियन जो बाईस का एवरेज है, चौबीस विकेट भी निकाले हैं, बट अपॉर्चुनिटी पूरी इनको मिलती नहीं है। कैर ग्यारह मैचों में सतासी रन, ग्यारह विकेट बहुत गजब है। अबाउट बीस मैचों में तेईस विकेट काफ़ी अच्छा है, और आपके ड्वेर्शिस सोलह मैचों में पंद्रह विकेट ठीक है।
एवरेज है। उसके बाद बर्ड सत्रह मैचों में पंद्रह विकेट। तो मैं जो आपको बोल रहा हूँ कि आप ड्वेशिस को ड्रॉप करके जा सकते हो फिलिप के साथ में, तो ये आपके पास एक ऑप्शन है। शायद मैं भी लास्ट मोमेंट में स्विच कर जाऊं, तो इसलिए बोल रहा हूं कि फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पे बने रहना। अब गाइस बात करें पर्थ की प्लेइंग इलेवन की, तो पर्थ के स्क्वाड में भी कोई चेंज नहीं हुआ है। तो प्लेइंग इलेवन अगर हम देखें यहाँ पर पर्थ की, तो इसमें आप देखिए कैमरून बैंक्रॉफ्ट और आपके स्क्रेजी ओपनिंग करेंगे। लास्ट मैच में काफ़ी गजब रही थी कैमरून बैंक्रॉफ्ट की inning. Aaron Hardie one down करेंगे, इस सीजन बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस आया इनका। जॉश इंग्लिस हर मैच में इन्होंने इंप्रेस किया है। एश्टन टर्नर थोड़े से अनप्रिडिक्टेबल हैं, बॉलिंग कराते हैं कभी कभी, आज भी एक आधी ओवर करा सकते हैं, बट इनको पूरे विकेट नहीं मिलते, बट जब इनको ड्रॉप करते हैं तो विकेट भी लेके चले जाते हैं। निक हॉब्सन ड्रॉप ही करना है। कूपर कॉनली, इनका भी ज़्यादा कोई फायदा है नहीं। Andrew Tye, David Payne, Jason Behrendorff और लेंस मॉरिस, ये इनका पेस अटैक है। इसमें दो लेफ्ट आर्म पेसर हैं और दो राइट आर्म पेसर हैं। बहुत तगड़ा पेस अटैक है। एंड्रू टाई 800 से ज़्यादा पॉइंट दे चुके हैं फैंटेसी में, और बेंड्रॉफ का भी यही परफॉर्मेंस है। लेंस मॉरिस हर मैच में दो विकेट निकाल रहे हैं, तो बहुत तगड़ी बॉलिंग लाइनअप है और इसी की वजह से टीम टॉप पे बनी हुई है। तो गाइस अगर हम बात करें इस टीम में से मेरी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे, तो भाई हार्डी, जॉश इंग्लिस, ये मेरे कंफर्म दो बैट्समैन हैं। अब स्क्रेजी और बैंक्रॉफ्ट, इनमें से कोई एक होगा। फिलहाल मैं स्क्रेजी को प्रिपेयर कर रहा हूँ क्योंकि कंसिस्टेंसी थोड़ा सा स्क्रेजी की अच्छी है इस सीजन। हालांकि बैंक्रॉफ्ट लास्ट मैच में 95 रन की इनिंग खेल के आया है। फिर मैं बॉलिंग में जाऊंगा एंड्रू टाई के और बेंड्रॉफ के और लेंस मॉरिस के। ये मेरे छः प्लेयर होंगे। आप चाहो तो लेंस मॉरिस की यहाँ पर डेविड पायने को ले सकते हो, या फिर आप ट्राई कर सकते हो एश्टन टर्नर को, बट एश्टन टर्नर को लेने का मेरे हिसाब से कोई बड़ा फायदा होगा नहीं। अब गाइस मैं आपको दिखाता हूँ मैं क्यों किस प्लेयर को पिक कर रहा हूँ। बैंक्रॉफ्ट लास्ट मैच में 95, उसके पहले तीन मैच में लगातार फ्लॉप हुआ है, फिर एक नॉट आउट पचपन रन, फिर छः, मतलब पिछले आप देखोगे सात आठ मैचों में तीन बड़ी इनिंग के लिए, और मतलब जिसमें फ्लॉप हुआ है तो पूरा ही फ्लॉप हुआ है। हेड टू हेड में इन्होंने थोड़ा सा परेशान किया है भाई। देखो पिछले छः मैचों में लगातार फ्लॉप है, एक में तीस जरूर बना दिए हैं। तो इस चीज़ को देखते हुए मैं थोड़ा सा स्क्रेजी को प्रेफर कर रहा हूँ। चौवन रन, सत्रह रन, छियासठ रन, चालीस रन, थोड़ा सा कंसिस्टेंसी है इनकी बैटिंग में, ठीक है। लास्ट मैच में इस टीम के अगेंस्ट भी छियासठ not out बनाए थे और इस ग्राउंड पर भी चौवन बना के आ रहा है। तो आप चाहो तो दोनों को ले सकते हो, चाहो तो एक को ले सकते हो। उस बाद एरोन हार्डी है, ये भी थोड़ा सा कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं। ग्राउंड में बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस है, हर मैच में पैंतीस के आसपास बना रहे हैं। और हेड मतलब हेड टू हेड में ग्राउंड पे देखो नब्बे रन, सत्तावन रन, सत्रह रन, पचपन रन, दो विकेट, मतलब गजब परफॉर्मेंस कर रहे हैं आपके हार्डी। उसके बाद आपके जॉश इंग्लिस हैं, जॉश इंग्लिस का इनका भी तगड़ा परफॉर्मेंस रहा है अभी तक, बाईस रन, तिरपन रन, सड़सठ रन, सैंतालीस रन, मतलब दो तीन मैचों में फ्लॉप हुए, बाकी उसके अलावा रन बनाते चले जा रहे हैं। हेड टू हेड में थोड़ा सा इन्होंने पिछले तीन मैचों में निराश किया है, बाकी उसके पहले अच्छा खासा परफॉर्मेंस है और इस ग्राउंड पर भी तगड़ा परफॉर्मेंस आपके जॉश इंग्लिस का है। एस्टन टर्नर थोड़ा सा इनको अभी ना तो विकेट मिल पाए हैं, ना तो इनकी बैटिंग ज़्यादा आई है या फिर ज़्यादा इन्होंने रन बनाए हैं, तो आप देख लेना। अगर आपको लग रहा है कि टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा तो आप ले सकते हो, अदरवाइज ज़्यादा बेनिफिट होगा नहीं। निक हॉब्सन, इनको लेने का ज़्यादा कोई फ़ायदा है नहीं स्मॉल लीग्स में। कूपर कॉनली ये भी थोड़े से ऐसी है, बैटिंग इनकी आती नहीं है। एंड्रू टाई रेगुलर विकेट निकालने वाले बॉलर हैं। आप देखो इस सीजन में सिर्फ दो ही मैच है जहाँ पर इनको विकेट नहीं मिले, बाकी हर मैच में विकेट मिले हैं, दो विकेट तीन विकेट, इवन आपको यहाँ पर दो दो विकेट की तो झड़ी हुई दिख रही है। हेड टू हेड में आप देखो काफी गजब है, और ग्राउंड पे आप देखो दो दो चार चार तीन तीन, मतलब दो से नीचे एक ही मैच में इन्होंने एक बार एक विकेट लिया, अदरवाइज दो ही विकेट तो लेते लेते हैं इस ग्राउंड पे, ठीक है। डेविड पाइन है, काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, और पिछले चार मैचों में आप देखोगे तो इन्होंने भी छह विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड में हालांकि एक ही मैच खेला है। वैंड्रॉफ रेगुलर कंसिस्टेंटली विकेट निकालने वाले बॉलर हैं, सिर्फ लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला है, अदरवाइज इस सीजन में एक भी मैच बिना विकेट के नहीं रहा है। हेड टू हेड आप देखोगे तो लगातार चार मैचों से विकेट निकाल रहे हैं, ग्राउंड पर भी काफी अच्छा है, बट थोड़ा सा टाई से नीचे ही है। लेंस मॉरिस दो विकेट से नीचे अभी तक इस सीजन लिए ही नहीं बंदे ने, चार मैच खेले और चार मैचों में इन्होंने नौ विकेट निकाल लिए। हेड टू हेड में चार मैचों में तीन विकेट, यहाँ पर थोड़ा सा कम आए, बाकी ग्राउंड पर भी दो मैचों में चार विकेट ले चुके हैं, तो काफी अच्छा लेंस मॉरिस का परफॉर्मेंस है। तो ये आपके पर्थ का बॉलिंग अटैक है। अब इसमें हेडजेग्लू है जो कि अभी तक प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं है, बट इनका भी परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, लेग स्पिनर है, अगर खेलते हैं तो कूपर कॉनली की जगह पर आ सकते हैं और मेरे हिसाब से खिलाना भी चाहिए और खेलते हुए आपको दिखेंगे भी, ठीक है। हेड टू हेड काफी अच्छा है, हालांकि ग्राउंड पे इनको सक्सेस नहीं मिली है, सिर्फ दो ही विकेट मिले हैं इनको सात मैचों में। क्रिस शायद खेलेंगे नहीं। अब गाइस हेड टू हेड हम बात कर लेते हैं। आपके बैंक्रॉफ्ट नौ मैचों में अठारह का एवरेज, बहुत अच्छा नहीं है यार। उस बाद आपके इंग्लिश है अट्ठाईस का एवरेज है। फिर आते हैं आपके हार्डी, हार्डी का तीस का एवरेज है। फिर आते हैं आपके टर्नर, टर्नर का सत्ताईस का एवरेज है, चार विकेट भी निकाले हैं। और आपके टाई बीस मैचों में इकतीस विकेट, गजब परफॉर्मेंस है। बैंड्रॉफ चौदह मैचों में उन्नीस विकेट, गजब परफॉर्मेंस है। हेड जैकलू सात मैचों में आठ विकेट, इनका भी काफी अच्छा है। तो ये हो गई आपके पर्थ के प्लेयर का हेड टू हेड परफॉर्मेंस। अब देखो मैंने आपको पिच बताई, मैंने आपको बताया कि लास्ट के मैच के यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या रहा है, मैंने आपको हेड टू हेड दिखाया, फिर एक एक प्लेयर के मैंने आपको दिखाया कौन क्या कर रहा है, कितना इंपॉर्टेंट है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। अब आप बताओ आपकी टीम बनाने में क्या प्रॉब्लम रह गई, क्या परेशानी आएगी, सारी परेशानियां दूर कर दी। अब आप इजीली एक अच्छी टीम बना करके किसी को भी हरा सकते हो। इसीलिए बोलता हूं कि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होता है टीम, टीम बनाने से पहले। अब यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं कि भाई मेरी टीम क्या है जो अभी मैंने बनाई हुई है, हालांकि ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल रही है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा। फिलहाल मैंने विकेट कीपर आपके जॉश इंग्लिश का लिया हुआ है, आप जॉश फिलिपी को भी ट्राई कर सकते हो, या तो एक बॉलर को ड्रॉप करके, ठीक है, या फिर स्विच कर सकते हो, ठीक है। बैटिंग में मैंने फिलहाल हेनरिकेज हैं, स्टीवन स्मिथ है, स्कनेजी हैं, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो यहाँ पर बैंक्रॉफ्ट को।
ठीक है, या फिर स्क्रीन की जगह पर आप बैंक्रॉफ्ट को ले सकते हो, हेनरिकेज की जगह पर कुर्टिस पैटरसन को ट्राई कर सकते हो। ऑप्शंस बहुत सारे हैं, बट मैं जो टॉप हो सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट है, उनको मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। हार्डी और आपके हेडन केर मेरी टीम में होंगे। बॉलिंग में Andrew Tye, Lance Morris, Behrendorff, इनके साथ तो मैं समझौता करूंगा नहीं। ड्वेर्शिस और एबॉट ड्रॉप करने लायक ये भी नहीं है, बाकी ड्वेर्शिस यहाँ पर आप जा सकते हो यहाँ पर फिलिप के साथ में या फिर आप बैंक्रॉफ्ट के साथ में, जो भी आपको लगता है, जैसे भी लगता है आप देख लीजिएगा। और अगर स्टीव ओकिफ खेलते हैं तो उसको भी ट्राई कर सकते हो। लेफ्ट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर है, सारे राइट हैंड बैट्समैन है सामने, तो आपको अच्छे खासे विकेट दिला सकते हैं अगर थोड़ी सी भी स्पिन मिलेगी स्टीव ओकिफे को। तो गाइस ये हो गई मेरी टीम। अब इसमें जो भी चेंज होगा, जैसे भी चेंज होगा, जो मेरे वाइस कैप्टन कैप्टन होंगे वो मैं सब चीज़ें आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर बताऊंगा। तो जिस भाई ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, अब आप जाओ डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक से जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। और अगर आपने अभी भी Vision11 को डाउनलोड नहीं किया है और आप फ्री में बीस हज़ार रुपये जीतना चाहते हो और रेगुलर रोजाना अर्न करना चाहते हो मिनिमम एंट्री फीस पे, तो जाओ भाई Vision11 को डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है। तो मिलते हैं टेलीग्राम पर, बेस्ट ऑफ लक।